नमस्कार दोस्तों, आज हम भारत के बिहार के गया में स्थित प्राचीन vishnupad mandir के बारे में जानेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं कहानी की ओर। दोस्तों, vishnupad mandir gaya में फल्गु नदी के तट पर स्थित है। यह मंदिर पूरे 12 एकड़ में फैला हुआ है। दोस्तों, पहली बार इस मंदिर का निर्माण कब हुआ था यह कोई नहीं जानता है, लेकिन लोगों का मानना है कि हमारे प्रभु श्री राम और मैया सीता दोनों एक साथ यहाँ पर आए थे। फिर बाद में इस मंदिर का पुनः निर्माण इंदौर की महारानी अहिल्याबाई होलकर ने सन सत्रह सौ सतासी ईस्वी में फल्गु नदी के तट पर किया था। इस मंदिर का निर्माण काला पत्थर से किया गया था। इस मंदिर के दक्षिणी पश्चिमी में बराजुनी पहाड़ी की चोटी तक जाने वाली सौ पत्थर की सीढ़ियां बनाई गई, जिससे आप शहर और इस मंदिर को देख सकते हैं, जो कि एक पर्यटक स्थल है। इस मंदिर के पास कई छोटे-छोटे मंदिर भी है। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर के निर्माण केंद्र में भगवान विष्णु के पैरों के निशान है। हिंदू धर्म में यह पद चिन्ह भगवान विष्णु द्वारा गयासुर की छाती पर पैर रखकर उसे वश में करने के कार्य को दर्शाता है। इस पद चिन्ह की लंबाई 40 सेंटीमीटर है, जो कि एक चट्टान में अंकित है और एक चांदी के बेसिन से घिरा हुआ है। इसकी ऊंचाई 30 मीटर है और इसमें सुंदर नक्काशीदार स्तंभों की 8 पंक्तियां हैं, जो मंडप को सहारा देता है। इस मंदिर का मुख्य अष्टकोणीय है, जो कि पूर्व की ओर है। इस मंदिर के शीर्ष पर लगभग इक्यावन किलो वजनी सोने का झंडा लगा हुआ है। यह मंदिर बिहार के गया में स्थित है और यह बिहार के प्रमुख धर्म स्थलों में से एक है। दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको इस कहानी से कुछ सीखने को मिला होगा और आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।